हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके ही यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं CISF के द्वारा एक कांस्टेबल और फायरमैन का वैकेंसी निकाला गया है, जिसके अंदर हम इसके नोटिफिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं। इस नोटिफिकेशन में जो इम्पोर्टेंट क्वेरी जो होती हैं हर बच्चों की पूछने की कोशिश होता है, और इस वीडियो में मैं उसकी उसके पूरे क्वेश्चन को क्लियर करने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम क्या क्या बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, जैसे कि आपका सैलरी कितना होगा, इसके सिलेक्शन प्रोसेस कैसे हैं, उसके बाद हम इसके सिलेबस की हम बात कर लेंगे, साथ में बात कर लेंगे एलिजिबिलिटी के बारे में कि कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें उनकी क्वालिफिकेशन क्या हो सकती है, साथ में हम मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में बात कर लेंगे, और ये सभी जो बेसिक इंक्वायरी और कुछ इन्फॉर्मेशन होते हैं मैं आपको इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको डेट मालूम होना चाहिए कि इसका स्टार्टिंग डेट कब से है। तो इसका स्टार्टिंग डेट है उनतीस जनवरी यानी कल से, और उसका लास्ट डेट है चार मार्च दो हज़ार बाईस को, लास्ट हो जाएगा पाँच बजे शाम को। अब चलिए बात करते हैं सैलरी के बारे में कि सैलरी इसमें कितना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पे स्केल यानी कि पे लेवल जो इसमें इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ के बीच में दिया गया है, प्लस यहाँ पर कुछ आपके अदर अलाउंस जो आपको मिलते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, वो आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर हम बात करते हैं इन हैंड आपके हाथ में कितना सैलरी होगा, आपके हाथ अकाउंट में कितना पैसा आएंगे, तो वही देखा जाए तो चौंतीस से पैंतीस हज़ार के बीच में आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। चौंतीस से पैंतीस हज़ार का आपका सैलरी आपको इन हैंड आ जाएगा पूरे आपके पैसे कट के, जिसमें आपको टीडीएस जो कटता है या आपका एन जो पैसा इसमें एक्स्ट्रा कटता है वो सभी कटने के बाद आपको चौंतीस से पैंतीस हज़ार आपके हाथ में आ जाएगा। अब चलिए हम बात कर लेते हैं कि इसके सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार के होंगे। तो सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करते हैं तो इसमें पांच स्टेज में आपको एग्जामिनेशन होगा इसके अंदर, जिसमें अगर मैं बात करूँ पांच स्टेज कौन कौन से होंगे तो ध्यान रखना सबसे पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसमें आपका दौड़ के लिए बोला जाएगा। दूसरी बात करेंगे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, यानी जिसमें आपका हाइट मापा जाएगा, वेट मापा जाएगा, जो एक्स्ट्रा जो भी इसमें होता है। उसके बाद आपका रिटन एग्जामिनेशन इसमें होने वाला है, जो कि आपका सिलेबस के हिसाब से एग्जामिनेशन होगा, हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन का उसके हिसाब से भी पूछा जाएगा, वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ सिलेबस क्या होगा। उसके बाद उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगती हैं, वो भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा और अभी पता चल जाएगा, और आपको ये सब डॉक्यूमेंट बना के भी रख लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन फिर आपका होगा, यानी कि फिर पांच प्रोसेस के अंदर आपका ये प्रोसेस है कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए हम बात करते हैं एक वन बाय वन वन की क्या इसमें तरीका है, इसमें क्या प्रोसेस है। अगर हम बात करते हैं रिक्रूटमेंट प्रोसेस यानी कि पहला physical efficiency test and physical standard test के बारे में, तो यहाँ पे आपको ये पता चलेगा कि उन लोगों को सबसे पहले जितने बच्चे फॉर्म भरेंगे उन लोगों को सबसे पहले उसका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, यानी कि दौड़ होगा, उसके पास उसका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, और उसके बाद जो लोग क्वालिफाई करेंगे उसके बाद उनको रिटन एग्जामिनेशन होगा, और जो लड़के रिटन एग्जामिनेशन में क्वालिफाई करेंगे उनको डीवी के लिए बुलाया जाएगा, और जो लड़के डीवी में क्वालिफाई करेंगे उनका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो इस तरीके से यहाँ पे पूरा वन बाई वन आपको यहाँ पर करना होगा। अब हम बात कर लेते हैं फिजिकल के बारे में।
तो फिजिकल की अगर बात करते हैं कि दौड़ यहाँ पे पाँच किलोमीटर का दौड़ होगा, चौबीस मिनट के अंदर होगा। तो जितने भी मेल कैंडिडेट हैं उनको पाँच किलोमीटर के अंदर चौबीस मिनट में आपको दौड़ जाना है। उसी के बाद बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम हाइट जो है 170 सेंटीमीटर का होना चाहिए। और वहीं चेस्ट की अगर बात करते हैं तो 5 सेंटीमीटर का एक्सपांशन यानी कि फूलना चाहिए, जहाँ पे मिनिमम 80 सेंटीमीटर में क्या बोला गया है आपका चेस्ट होना चाहिए और मैक्सिमम पचासी सेंटीमीटर उसमें फुला के होना चाहिए। अगर किसी का मान लीजिए छियासी सेंटीमीटर चेस्ट है तो उनका 91 सेंटीमीटर चेस्ट होना जरूरी है, यानी 5 सेंटीमीटर का उसका एक्सपांशन होना चेस्ट का जरूरी है। उसी की अगर बात करते हैं कि कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है किन लोगों का हाइट में, तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा कैंडिडेट जो बिलोंग करते हैं हिमाचल प्रदेश के, कुमाऊँ के, गढ़वाल के, उसी पर डोगराज हो गए, गोरखाज हो गए, मराठा, सिक्किमीज, लद्दाखी हो गए, कश्मीर वैली के कुछ हो गए, नॉर्दर्न नॉर्थन ईस्ट स्टेट के जो भी लोग हैं उनका हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर ही मांगा जा रहा है। अगर हम वही बात करते हैं चेस्ट की तो उनका अठहत्तर सेंटीमीटर मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम उनका 83 एक्सपांशन होने के बाद होना चाहिए। तो यहाँ पे मिनिमम 78 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए किन लोगों के लिए, तो जो यहाँ पे मेंशन किया गया है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के लोगों के लिए और कुछ आप कह सकते हैं हिली एरियाज के लोगों के लिए। उसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा जो कैंडिडेट हैं जैसे कि ट्राइबल में आते हैं यानी कि आदिवासी में आते हैं, जो मिजोरम और नागालैंड के जो आदिवासी हैं उनका एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट उनका जरूरी होना चाहिए। और उनका मिनिमम चेस्ट की बात करते हैं सेवेंटी सेवन, उनका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर उनका चेस्ट भी होना चाहिए और पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन के बाद। अब उसके बाद अगर बात करें जो लोग क्वालिफाई कर जाएंगे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है उनके बाद उसका क्या होने वाला है, रिटन एग्जामिनेशन। अब उसका बात करते हैं रिटन एग्जामिनेशन में क्या कहा गया है, तो रिटन एग्जामिनेशन जो है आपका वो ओ एम आर बेस्ड हो सकता है, यानी कि आपको ऑब्जेक्टिव की तरफ देगा, दिया जाएगा जो कि एक पेपर पे देना हो सकता है, या कंप्यूटर बेस्ड पे आपका हो सकता है। और ये तभी होगा जब बच्चे जो पीईटी और पीएचटी में क्वालिफाई कर जाएंगे तभी उनको रिटन एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक क्वेश्चन रहेंगे एक नंबर के, टोटल हंड्रेड मार्क्स के, यानी कि वन क्वेश्चन वन मार्क्स का होने वाला है। जिसकी अगर हम बात करते हैं नेगेटिव मार्किंग की, तो इसमें किसी भी प्रकार का नेगेटिव मार्किंग जो है नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि आपको कोई भी नंबर यहाँ पे नहीं कटेगा आपके गलत होने पर भी। तो कोशिश कीजिएगा हंड्रेड ऑफ हंड्रेड आप इसको कंप्लीट करें। टाइम कितना मिलेगा, तो आपको 120 मिनट टाइम मिलेगा, यानी दो घंटा का टाइम मिलेगा जहाँ पे आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करना है। अगर हम बात कर लेते हैं तो कौन कौन से सिलेबस पूछा जाएगा, तो यहाँ पे रीजनिंग पूछा जाएगा, आपका जीके पूछा जाएगा और करंट अफेयर, मैथमेटिक्स और हिंदी और इंग्लिश में कोई एक पार्ट पूछेगा। तो 25-25 हर क्वेश्चन का जैसा आपका सिलेबस होता है एसएससी का, सेम टू सेम सिलेबस इसमें भी देखने को मिल रहा है। और 25-25 नंबर का होगा, 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा और 120 मिनट में आपको देना है। यहाँ पे किसी प्रकार का नेगेटिव मार्किंग नहीं है, there shall no be negative marking यहाँ पे लिखा हुआ है, चाहे वो कंप्यूटर बेस पे दें चाहे वो एमआर पे दें, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर हम बात करें तो यहाँ पे एग्जामिनेशन के बाद यहाँ कैसा स्टैंडर्ड और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का सब क्वेश्चन पूछा जाएगा, जहाँ पर साइंस सब्जेक्ट के रिलेशन में होगा। तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पर आपका यहाँ पे एग्जामिनेशन भी होने वाला है।
और जो बच्चे क्वालिफिकेशन में यानी कि एग्जामिनेशन पास कर जाएंगे उनका फिर वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट होगा, मार्कशीट हो गया, प्रोविजनल हो गया, जो भी और एडमिट कार्ड हो सके, जो भी आपको मिले, मैट्रिक इंटर ग्रेजुएशन सबका, अगर जो भी इंटर पे है तो इंटर तक का यहाँ पे चाहिए मिनिमम। उसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको जरूरी है, यानी रेसिडेंट सर्टिफिकेट की जरूरत है, जो कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी यानी कि अगर आप कहें तो आरटीपीएस से, यानी कि आपका ब्लॉक से मिला हो, एसडीएम से माने तो हो गया बना गया हो, या डीएम से बना हो, कोई दिक्कत नहीं, इन तीनों में से किसी कोई भी आप होगा तो आप में एलिजिबल इस पर आप ले जा सकते हैं। उसके बाद विकलांग सर्टिफिकेट पूछा जा रहा है, जो विकलांग सर्टिफिकेट कहाँ से चाहिए, सॉरी यहाँ पे विकलांग सर्टिफिकेट नहीं, ये कहा रहा है कि एक सर्विसमैन सर्टिफिकेट हो जो एनेक्सर एट में, यानी कि इसी पीडीएफ के अंदर एनेक्सर एट है, वहाँ पे आपको एक फॉर्मेट दिया, उसी फॉर्मेट में आपको अपना अपने जो अधिकारी होते हैं उसे आपको साइन करा के ले जाना है, मोहर बना के ले जाना है। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट की बात कहा गया है, जो annexure three, annexure four, annexure five जो होगा इस तीन फॉर्मेट में होना चाहिए। अभी तीन फॉर्मेट अलग अलग क्यों है, तो किसी एससी का होगा, कोई एसटी का होगा और कोई ओबीसी का होगा, तो इन तीन कैटेगरी के हिसाब से आपको यहाँ पे annexure three, annexure four, annexure five पे चलना होगा। तो कास्ट सर्टिफिकेट भी आपको बनाना पड़ेगा, चाहे वो आपका ब्लॉक से हो जाए, चाहे वो आपको एसडीएम से हो जाए, चाहे वो डीएम से हो जाए। तो कोशिश कीजिएगा कि एसडीएम तक का कम से कम आपके पास ये बना होना चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट। उसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं ये आपके यहाँ पे रिलैक्सेशन की बात हाइट में, तो वो भी आना एनेक्सर सिक्स यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट यहाँ पे भी दिया फॉर्मेट है, जो कि एनेक्सर सिक्स वाले जो जितने भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के जो लोग हैं या जो हिलीज एरिया का जो लोग हैं जो इसमें जो छूट ले रहे हैं हाइट में, तो उनको ये डॉक्यूमेंट्स भी ले जाना जरूरी होगा। उसी प्रकार से लिखा हुआ है सर्टिफिकेट फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर या D DM respect of dependent application of right victim जो हो गया उसको मेंशन, यानी जितने भी राइट विक्टिम से कोई रिलेशन जो होगा, कोई यहाँ कहीं राइट हुआ होगा तो पारा five point two point one notification में लिखा हुआ है, तो कोई कोई राइट विक्टिम्स होंगे तो उनको डीएम से या अपने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से यहाँ पर फॉर्मेट में आपको बनवा के ले जाना पड़ेगा। उसी प्रकार से अगर बात करते हैं जो रिफ्यूजी होंगे, वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजी यानी बांग्लादेशी या कह सकते हैं पाकिस्तान वाले होंगे, तो उनको एनेक्सर सेवन का क्या होगा यहाँ पे नोट, ये पीडीएफ फॉर्मेट को आपको यहाँ पे बना के उसको ले जाना है। अब जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका फिर यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन होने वाला है। ये एनेक्सर थर्ड है जिसमें देख रहे हैं यहाँ पे एससी और एसटी, यहाँ पे एसटी का ये जो फॉर्मेट है ये आपको फॉर्मेट यहीं पर प्रिंट निकलवाना है और इसी को आपको क्या करना है, बनवा लेना है अपने जाके डीएम से एसडीएम से, जो भी आपको यहाँ पे होगा। जहाँ पे देख सकते हैं डिजिग्नेशन सिग्नेचर जो होगा आपका एसडीएम और डीएम तक का होना चाहिए, जहाँ पे सील भी लगा होना चाहिए। उसी प्रकार से हम बात करें तो एनेक्सर फोर यहाँ पे देख सकते हैं किसके लिए दिया गया है, तो यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट होंगे उसके लिए ये फॉर्मेट होना जरूरी है, उनका ओबीसी सर्टिफिकेट क्रीमीलेयर और नॉन क्रीमीलेयर जो सर्टिफिकेट बनता है वो आपको ले जाना होगा। उसी प्रकार से ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट जो होगा आपको ये फॉर्मेट में बनवाना है, जो कि आपको अपना डीएम एसडीएम से जो बनवा सकते हैं, जो जो जनरल कैटेगरी के लड़के होते हैं वो अपना बना लेना है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं एन एच आर सिक्स जो है, अब वो लोग इसमें भरेंगे जो यहाँ पर देखिए रेसिडेंट जो होंगे करावली के, कुमाऊँ के, गोरखा, जो डोगरा, मराठा, जो सिक्किमी होंगे, उनके फॉर्मेट निकलवाना पड़ेगा जो हाइट और चेस्ट में रिलैक्सेशन ले रहे हैं।
और उसके बाद यहाँ देख सकते हैं जो रिफ्यूजी जो लोग हैं तो उनको ये सर्टिफिकेट बनवा लेना होगा, अपना फोटोग्राफ, अपना तहसीलदार जो भी यहाँ पे नाम होगा आपको वहाँ पे सब कुछ जमा कर देना है, सरपंच, नम्रता, नायब तहसीलदार, यहाँ से आपको साइन कराना होगा। उसके बाद जो एक्स सर्विस मैन होंगे जो कि कहीं से अपना रिटायर हो चुके हैं तो उनको ये फॉर्मेट ले जाना पड़ेगा और यहाँ पर अपना साइन को करवाना पड़ेगा अपने पूरे जो आपके हेड होंगे उनके उनके द्वारा ये पूरा आपको फॉर्म यहाँ पे फॉर्म भरना होगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि टोटल नंबर ऑफ सीट इसमें टोटल कितना है, तो ग्यारह सौ उनचास नंबर पदों पे वैकेंसी निकाला गया है, जो कि पूरे ऑल इंडिया में निकला है। सब स्टेट का अपना अलग अलग से यहाँ पे दिया हुआ है और यूटी के भी यहाँ पे दिए हैं तो उसका अलग अलग तरीके से दिया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो तरीका से यहाँ पे बनाया गया एरिया। जैसे एक तो हो गया एंटायर स्टेट, देखोगा कि कोई भी आपके राज्य में कहीं भी, अगर मान लो एग्जाम्पल बिहार की बात करता हूँ तो बिहार के पूरा राज्य के अंदर आपको देना नौकरी मिलेगा। और एक हो गया नक्सल एरिया में, यानी कि एक नक्सल एरिया जो होंगे वहाँ भी आपको दिया जाएगा। और नक्सल एरिया जो वही लोग में वही होगा जहाँ पे नक्सल जहाँ पे मिलते हैं, नक्सलिज्म जहाँ पे देखने को मिलता है तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो बिहार में भी नक्सल एरियाज है तो वहाँ पे देख लेंगे, एंटायर स्टेट होगा आपको इस दोनों जगह में कहीं ना कहीं आपको मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो कैटेगरी में डिवीजन किया गया है। उसके बाद जनरल का कैटेगरी कितना, ई डब्ल्यू का कितना, एस सी का कितना, एस टी का कितना, ओबीसी का सीट कितना है। उसके बाद यहाँ पर टोटल दिया गया कि यहाँ पर आपका कितना उस स्टेट के अंदर है। और यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करते हैं, जनरल का तो चार सौ नवासी है, उसके बाद ई डब्ल्यू का एक सौ तेरह है, ओबीसी का एक सौ इकसठ हो जाएगा। उसके बाद एससी की बात करेंगे तो एक सौ सैंतीस हो जाएगा, एस और इसी तरह से यहाँ पे एसटी का भी एक सौ ग्यारह सौ उनचास मिला के टोटल यहाँ पे हो जाता है। तो ये रहा फुल नोटिफिकेशन। अब मैं बात करूँ पेमेंट के बारे में, तो पेमेंट इसमें कितना दे, देना पड़ेगा आपको, तो पेमेंट आपको यहाँ पर सौ रुपये कटाना पड़ेगा। और साथ में बात करते हैं क्वालिफिकेशन का, तो यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेल्थ यहाँ पर मांगा जा रहा है, ट्वेल्थ क्लास इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन, यानी कि ट्वेल्थ वाले डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, जो कि डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग की बात की वो कर सकते हैं, जिसमें आपका साइंस का सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। तो साइंस होना बहुत ही ज़रूरी है। और ये सभी पास आपका date of receipt online application जो लास्ट डेट है उस तक में आपको ये फॉर्म आपका जितना क्वालिफिकेशन आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। एज लिमिट की बात करते हैं तो अठारह से लेकर तेईस साल तक इसमें उम्र चाहिए, जो कि देख सकते हैं चार मार्च दो हज़ार बाईस तक में हो जाना चाहिए। देख ले सकते हैं किसी किसी बीच में तो पाँच मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर चार मार्च दो हज़ार चार के बीच में जो भी कैंडिडेट का जो होगा वो इसमें जा सकते हैं, वो लोग अप्लाई करेंगे। साथ में यहाँ पे छूट मिलेगा एससी को, एसटी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का और एक्स सर्विसमैन को तीन साल का। उसके बाद अगर बात करते हैं जो विक्टिम के जो भी चिल्ड्रंस और विक्टिम जो भी कुछ राइट्स के साथ में जो हुए हैं उनका पाँच साल का, ओबीसी को आठ साल का, एससी को, एसटी को दस साल का यहाँ पे छूट मिलेगा। तो यहाँ पर अपने हिसाब से अपने देख लीजिएगा कि आपका यहाँ पे कितना आपको छूट मिलने वाला है। तो ये रहा दोस्तों फुल नोटिफिकेशन, जहाँ पर बेसिक इंक्वायरी रहती है कि क्या मेरे भाई कितना क्वालिफिकेशन क्या होंगे, क्या एज लिमिट है, उन सभी चीज़ का मैंने इस प्रोसेस के अंदर, इस वीडियो के अंदर मैंने कवर कर दिया। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो thank you for watching this video.